Hello students, myself G H Chauhan, team botany CLC Sikar. हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Full Syllabus बॉटनी का। इवन इसमें जूलॉजी के भी क्वेश्चंस हैं, तो सर जूलॉजी में भी डिस्कस करेंगे आपके लिए। AIOT test second है ना, इसका अपना पहला क्वेश्चन है, When the petiole is modified into a leaf, leafy green structure, this structure is known as phyllode, which is found in. जब पर्णवृंत, पर्णवृंत ध्यान दो, पर्णवृंत की बात हो रही है, हरी पर्णीय संरचना में परिवर्तित हो जाता है और ये पर्णावृंत कहलाता है जो पाया जाता है। ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है, इसे खास तौर से याद रखें। ये ऑस्ट्रेलियन अकेसिया, अकेसिया में बाईपिन्नेट लीव्स पाई जाती हैं। कहा जाता है कि इनके जो लीफलेट्स होते हैं वो शॉर्ट लिव्ड होते हैं, बहुत जल्दी ही गिर जाते हैं, इसीलिए इनका जो पिटियोल है, ये रीजन, ये फिलॉड में बदल जाता है, ये फिलॉड में बदलता है। क्लियर? तो ये जाके फिर बाद में फोटोसिंथेसिस के लिए मॉडिफाई होता है और इसमें फोटोसिंथेसिस कंडक्ट होती है। तो ये एक ड्राई कंडीशन में जीरोफिटिक प्लांट्स है, इसका एक खास तरीके का अडेप्टेशन है जहां पिटियोल मॉडिफाई होता है। यहाँ आपको तीन टर्म याद रखना है, फिल्लोक्लेड, क्लेडोड एंड फिल्लॉड। ये तीनों ही टर्म अक्सर एक साथ एक क्वेश्चन में रखे जाते हैं। Phyllode is a modification of petiole, phylloclade is a modification of stem, while the cladode is a uh, modification of branches. मतलब इसे भी स्टेम का मॉडिफिकेशन माना गया है, लेकिन वो ब्रांचेस का होता है। क्लियर? तो फिल्लॉड इसका करेक्ट आंसर है। ये ऑस्ट्रेलियन अकेसिया है, इसमें प्रेजेंस होता है। बढ़िया एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है। नेक्स्ट, कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को सही हमें uh, मिलान करना है। यहाँ match the first and second column. Stem tendril, tendril कहाँ मिलेंगे? टेंड्रिल अपन को कुकुरबिटेसी में यानी कि पंपकिन में, कद्दू में मिल जाएंगे। और फिल्लॉड ऑस्ट्रेलियन अकेसिया हो गया, फिल्लोक्लेड ये ओपंसिया के अंदर हो गया। ऐसा कुछ ऐसे क्वेश्चन, फिर अपोजिट फिल्लोटैक्सी आप जानते हो कैलोट्रोपिस में होती है। तो इस तरीके से एक क्वेश्चंस में एक बेनिफिट होता है कि अगर हमें दो ऑप्शन भी क्लियर आते हैं, बड़े आराम से हमें आंसर मिल जाता है। तो देख सकते हैं कि फर्स्ट में आपका जा रहा है सी, है ना, पंपकिन। तो फर्स्ट में सी कहाँ है? फर्स्ट में Stem tendril, tendril, tendril तो अगर जगह पे फिलोक्लेड ओपंसिया, तो थर्ड में सी कहाँ है? थर्ड में सी यहाँ और यहाँ है, ठीक है, थर्ड में सी इन दोनों के पास है। इसके बाद में चलते हैं कि ये थर्ड में सी जा रहा है, फिर लॉर्ड फोर्थ में आपका जा रहा है बी, तो फोर्थ में बी कहाँ है ये, तो इस तरीके से हमारे लिए फोर्थ करेक्ट आंसर बन जाता है। बाकी और आप मैचिंग कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बीज पत्री की पत्तियां अथवा घास की पत्तियां तथा बांस के तने में वृद्धि का कारण किसकी सक्रियता होती है? याद रहे मोनोकॉट की जितनी भी आ, स्टेम की ग्रोथ होती है या लीफ की ग्रोथ होती है वो इंटरकैलरी मेरिस्टेम के जरिए हमें देखने को मिलती है, इसीलिए मोनोकॉट जो स्टेम होते हैं बड़ी तेजी से ग्रोथ करना स्टार्ट करते हैं। शीर्षस्थ विभज्योतक नहीं, मोनोकॉट की जब बात आएगी तो इंटरकैलरी मेरिस्टेम इसमें कंसिडर किया जाएगा। क्लियर? लेटरल मेरिस्टेम मोनोकॉट में होता ही नहीं है। डर्मेटोजन ये एक, एक टर्म है, याद रखना, ये हिस्टोजन थ्योरी पढ़ाई जाती थी, उसमें डर्मेटोजन, पेरीब्रेम और प्लीरोम ये टर्म आते थे, तो उसमें इसका कोई बड़ा रोल नहीं है, तो सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, चालनी नलिका व सह कोशिका सिस्टर कोशिका क्या होती है? क्योंकि वे कहा जाता है कि एनाटॉमी में जो सिस्टर सेल है और कंपेनियन सेल है, both are originate from single parental cell, hence they called sister cell. तो ये सीधा कंसेप्ट याद रखना है। समान मातृ कोशिका से विकसित होती हैं, develop from same mother cell, remain associate, associate तो बनी रहती हैं, remain living, lacking nucleus at maturity, तो आपके कंपेनियन में तो न्यूक्लियस होता है, become non living, non living नहीं, बोथ आर लिविंग, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि समान मातृ कोशिका से बनती है, सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। हाइड्रोपोनिक्स बढ़ते हुए पादपों के लिए संदर्भित है। ये जो सॉइल लेस कल्टीवेशन है मिनरल न्यूट्रिशन में, तो उसमें याद रखना यहाँ पर मिनरल न्यूट्रिशन कंटेनिंग जो सॉल्यूशन होगा उसमें ये प्लांट को ग्रो कराया जा सकता है। इसमें एरेशन का होना भी जरूरी है। जूलियस वॉन साक्स ने सबसे पहले इसके सॉल्यूशन को डिस्कवर किया था और इसमें एक प्लांट को बड़े आराम से सर्वाइव किया जा सकता है। इसमें आ, इसमें आजकल कमर्शियल बेसिस पर प्रोडक्शन भी चल रहा है, जैसे सीडलेस कुकुम्बर है, लेटस है, हैं और cucumber, sea lettuce, seedless cucumber, इनका आ, बड़ी तेज़ी से प्रोडक्शन जारी है, है ना। टमाटोज भी इससे प्रोड्यूस किए जा रहे हैं। तो थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। निम्न में से कौन सा एक आवश्यक तत्व उसके कार्य का गलत मिलान है? गलत मिलान सेलेक्ट करना है, मिनरल से ही क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। M N structural component of chlorophyll, ये गलत हो गया। M G actually प्रेजेंस होता है। कहाँ? क्लोरोफिल की जो हेड रीजन होती है वहां पर रिंग का जो सेंटर होता है उसको ये प्रोड्यूस करता है। इस तरीके से फोर पायरोल रिंग में एमजी होता है, एमएन नहीं होता। एंजाइम एक्टिवेटर है, एमजी के लिए याद रखना, ये फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन दोनों के एंजाइम को एक्टिवेट करता है। पिछले साल कुछ क्वेश्चन पूछा था, हेक्सोकाइनेज को एक्टिवेट करता है, इनोलेज को एक्टिवेट करता है रेस्पिरेशन में, पायरुवेट डी हाइड्रोजनेज को एक्टिवेट करता है, इधर रेस्पिरेशन के दौरान रुबिस्को को एक्टिवेट करता है, पेप्केज को एक्टिवेट करता है। एफी फेरिडॉक्सिन का पार्ट है, नो डाउट, है ना। मिडिल लेमेला कैल्शियम पैक्टेट के फॉर्म में ये प्रेजेंस होता है। तो फर्स्ट हमारे लिए करेक्ट आंसर बनना है, क्योंकि ये कंपोनेंट नहीं है बल्कि एमजी कंपोनेंट। ये है एबीसी कोशिका, जल प्रवाह की दिशा का चयन कीजिए, पानी कहाँ से कहाँ जाएगा? ओपी माइनस टीपी, इसमें डीपीडी कितना बनना है? सी में डीपीडी बनेगा इसका थ्री, है ना। डीपीडी इसका आठ ऑलरेडी दे रखा है, इसे भी अपन कंसिडर कर लेते हैं डीपीडी में। तो डीपीडी कितना हो जाएगा? डीपीडी इसका हो जाएगा इलेवन, कितना हो जाएगा? इलेवन। तो सबका सबसे ज़्यादा डीपीडी किसका है? तो वाटर आपका सी से ए, ए एंड सी से बी में जाएगा और फिर वाटर सी से ए में भी आएगा, है ना। तो देख लो ए और सी से बी में जा रहा है यहाँ पर, और सी से फिर ए में भी आ रहा है, तो ये एक फोर्थ आंसर करेक्ट नजर आ रहा है। यहाँ से ए से सी में जा रहा है तो इस वजह से गलत हो गया, ये यहाँ गलत हो गया। बी से सी में नहीं जाएगा बल्कि सी से बी में जाएगा, क्लियर। यहाँ पर भी ये गलत हो गया। हमारे लिए करेक्ट आंसर फोर्थ बनता हुआ नजर आ रहा है। Next, which of the following is a difference between the transport of xylem and transport of phloem? Transport of xylem, xylem और phloem के ट्रांसपोर्ट में क्या बेसिक डिफरेंस है? सक्रिय परिवहन जाइलम से होता है परंतु फ्लोएम रस से नहीं। बाष्पोत्सर्जन फ्लोएम रस से होता है परंतु जाइलम रस से नहीं। जाइलम रस ऊपर की ओर गति करता है, फ्लोएम रस ऊपर व नीचे दोनों। याद रहे जाइलम यूनिडायरेक्शनल फ्लो करता है क्योंकि वाटर मिनरल की सप्लाई हमेशा रूट से लीव्स की ओर जाती है, लीव से कभी भी रूट की ओर नहीं आती है, यूनिडायरेक्शनल फ्लो है। और जो फ्लोएम होता है उसमें बाई डायरेक्शनल फ्लो हमें देखने को मिलता है। तो ये एक करेक्ट आंसर बनता हुआ नजर आ रहा है। स्रोत से स्रो, सोर्स से शर्करा की सिंक में गति जाइलम से होती है, जाइलम नहीं फ्लोएम से होती है, तो इस तरीके से ये भी गलत हो रहा है। तो आपके लिए बेटा जी थर्ड करेक्ट आंसर बनता है।
निम्न को सुमेलित कीजिए। बढ़िया, आपका हाइपरटोनिक सॉल्यूशन क्या होगा? हाइपरटोनिक सॉल्यूशन तो आपका आ, निम्न परासरणी, अल्प परासरणी, निम्न परासरणी सांद्रता, अति परासरणी में उच्च परासरणी सांद्रता, है ना। विलायक कौन होता है? विलायक जल होता है। विलेय कौन होता है? सुक्रोज, है ना। तो आप देख लो, आ, फर्स्ट में सी कहाँ जा रहा है, फर्स्ट में सी यहाँ जा रहा है, सेकंड में डी कहाँ जा रहा है, सेकंड में डी आपका ये जा रहा है यहाँ पर। तो थर्ड में बी, थर्ड में बी क्या हो सकता है? विलेय सुक्रोज हो सकता है, बिल्कुल सही है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, अचक्रीय प्रकाश फॉस्फोरिलीकरण में इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। कहाँ से इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होगा? Flow of electron in photophosphorylation is from PS second first to second, ये नहीं, हाँ सेकंड से फर्स्ट में होता तब भी एक बार बात हो जाती। हाँ, इलेक्ट्रॉन डोनर इसमें होता है वाटर, वाटर की फोटोलाइसिस, फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होता है पीएस सेकंड पर, यहाँ से इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और ऑक्सीजन प्रोड्यूस होते हैं और ये नॉन साइक्लिक पाथवे में NADPH2 तक पहुंचता है, जहां इसका, अ, NADP reductase enzyme के जरिए रिडक्शन होता है और वहीं पर इसका इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किया जाता है। ये है PS first and PS second, ये भी नहीं, बाई डायरेक्शनल नहीं होता, यूनिडायरेक्शनल होता है, ठीक है। तो सेकंड अपना करेक्ट आंसर बनता है। जल का प्रकाशीय अपघटन के परिणाम स्वरूप मुक्त होते हैं। देखो फोटोलाइसिस ऑफ वाटर, अपना पीएस सेकंड जो होता है ना, पीएस सेकंड, यहाँ की जो वेवलेंथ है 680 nm है, ठीक है। यहाँ जब लाइट पहुंचती है तो अल्टीमेटली यहाँ पर वाटर आपका, जैसे सपोज टू एच टू ओ ले लो, है ना, टू एच टू से क्या रिलीज होगा, एक तो ओ टू रिलीज होगा, फोर इससे प्रोटॉन रिलीज होंगे और फोर इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे। इलेक्ट्रॉन जो रिलीज होंगे वो अल्टीमेटली इसको मिल जाएंगे। यहाँ से ये जंप करेगा और इलेक्ट्रॉन जो एक्सेप्टर होगा वहाँ पर ये पहुँच जाएगा। तो इस तरीके से एक तो ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुआ है, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन यहाँ से प्रोड्यूस होते हुए नजर आ रहे हैं। Electron, proton and oxygen, first correct answer बन जाता है। एटीपी का रासायनिक रस-, रसायन परासरणी उत्पत्ति इसके द्वारा दिशा निर्देशित होती है। Chemiosmotic generation, generation of ATP, है ना, किसके जरिए? Osmotic movement of low OP two, इसका कोई रोल, रोल नहीं है। फोटोफॉस्फोराइलेशन तो फॉर्मेशन ऑफ एटीपी को बोलते हैं। Difference of proton concentration on both side of membrane, ठीक है, ये सही है, क्योंकि अगर अपन केमियोस्मोटिक को एक बारी उसमें देखते हैं, किसमें, माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया में देखेंगे तो आपका जो एफ नॉट है, कौन है, एफ जीरो, वो यहाँ है मेम्ब्रेन के अंदर, इनर मेम्ब्रेन के अंदर, और यहाँ पर है आपका एफ वन, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है एक्चुअली, यहाँ प्रोटॉन ग्रेडियंट बढ़ जाता है। तो अभी भी एनसीईआरटी का अकॉर्डिंग लिखा है कि दो प्रोटॉन जब यहाँ से इस मैट्रिक्स की ओर पास आउट होते हैं तो अल्टीमेटली एक एडीपी प्लस एक पीआई ये आपस में मिलकर एक एटीपी में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसमें प्रोटॉन ग्रेडियंट का ब्रेकडाउन जरूरी है, है ना। तो facilitated diffusion of proton ion from PMS to matrix through the carrier protein और F naught generate sufficient energy to produce ATP, ठीक है। इससे कन्फॉर्मेशनल चेंज होता है, सफिशिएंट अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है, एडीपीपीआई में मिलकर एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है। ये हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है, थर्ड। नेक्स्ट, वह एक पथ जो अधिकतम एटीपी उत्पन्न कर सकता है, तो इसके लिए आपको टीसीए याद रखना चाहिए। एक टीसीए के अंदर 12 एटीपी का प्रोडक्शन होता है जब एक एसिटाइल कोएंजाइम कंप्लीटली ऑक्सीडाइज होता है। क्लियर, इतना एटीपी कहीं भी प्रोड्यूस नहीं होता है, ठीक है। ऐसे ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन क्या आ, हो सकता है, तो एटीपी का production, maximum ATP production TCA में ही माना गया है, है ना। थर्ड करेक्ट आंसर है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का पावर हाउस कहलाता है, इसका कथन पक्ष में कौन सा है सही? Mitochondria called the power house of the cell. Which of the following observations support this statement? भाई माइटोकॉन्ड्रिया में एटीपी निर्मित होते हैं, यही यही हो रहा है। माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेनस होता है। क्रेब्स चक्र साइटोक्रोम के एंजाइम माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया लगभग सभी पादप जंतुओं की कोशिकाओं में होता है। देखो मेन चीज तो है कि एनर्जी प्रोड्यूस होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है, इसीलिए हम power house of the cell के नाम से जानते हैं। एटीपी को हम करेंसी ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। तो सीधी बात है, जहां करेंसी है वही कहीं ना कहीं power house of the cell consider हो रहा है। तो फर्स्ट हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, कौन सा एक वृद्धि संदमक के साथ साथ वृद्धि प्रेरक है? याद रखना इथाइलिन। इथाइलिन एक ऐसा हार्मोन है, एनसीईआरटी लिखती है, ethylene is widely used in agriculture because it perform both functioning, क्या, growth promoter as well as growth inhibitor. Clear? तो बेटा जी थर्ड इसका करेक्ट आंसर आप लगाना है। सामान्यतः जिब्रेलिन का प्रतिरोधी हार्मोन है एंटागोनिस्टिक। बढ़िया, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है एबीए। एबीए देखो इसे क्यों माना है, एबीए एक्चुअली डॉर्मेंसी को प्रमोट करता है, जबकि जिब्रेलिन डॉर्मेंसी को आ, आ, क्या डॉर्मेंसी को ब्रेक कर देता है।
जिब्रेलिन हार्मोन सीड जर्मिनेशन को प्रमोट करता है, एबीए हार्मोन सीड की डॉर्मेंसी को प्रमोट करता है, यानी कि जर्मिनेशन को इनहिबिट करता है। इस इन इन कुछ खास पॉइंट के बेसिस पर इसे अपोजिट हार्मोन माना जाता है। अपोजिट फंक्शनिंग करने वाले को एंटागोनिस्टिक कहते हैं और जो सेम फंक्शनिंग शो करते हैं उनको सिनर्जिस्टिक फंक्शन कहते हैं। क्लियर? तो नेक्स्ट, पादपों में वृद्धि किसकी बढ़ोतरी द्वारा मापी जाती है? ताजा भार, शुष्क भार, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, कोशिका संख्या। तो ये तो आपका चारों ही सही जा रहे हैं, फोर्थ करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next.
Hello dear students, myself Anil Chaudhary, team zoology CLC Sikar. हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं बेटा all India open test series paper number second, जिसमें मैं आपको जूलॉजी वाला सेक्शन डिस्कस करवाऊंगा। वन बाय वन क्वेश्चंस को जो है वो डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। चलिए जी से स्टार्ट करिए। फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा, the correct sequence of stomach region from oesophageal end to duodenal end, यानी इसोफेगस जो है अपनी ग्रसनी ग्रसिका से लेकर और ग्रहणी वाले भाग तक करेक्ट ऑर्डर हमें बताना है। तो फर्स्ट वो रीजन जहां पर आकर इसोफेगस यानी ग्रसिका खुलती है उस भाग को हम कार्डियक भाग कहते हैं। ऊपर का ये फूला हुआ भाग जो होता है इसे हम फंडस कहते हैं। फिर मुख्य भाग जो होता है स्टमक का, इसे हम कॉर्पस या फिर बॉडी कहते हैं। और लास्ट जो नैरोवर पार्ट होता है जो कि ड्यूडेनम में जाकर खुलता है, इस भाग को हम, इस पार्ट को हम पाइलोरस कहते हैं। सो करेक्ट ऑर्डर की अगर हम बात करें तो कॉर्पस, सॉरी करेक्ट ऑर्डर में फर्स्ट आ गया cardiac, second fundus, third corpus and fourth आ जाएगा पाइलोरस। तो ऐसा किसी में मैच करता है क्या देखा जाए। फर्स्ट जो है वो कार्डियक पार्ट होना चाहिए, गलत हो गया, गलत हो गया, गलत हो गया। Cardiac, fundus, corpus and pylorus. So option number four is correct. Okay, next question देखें। Identify A to F in the given figure. So अगर एफ की बात करें तो गॉल ब्लैडर है पित्ताशय। डी की बात करें तो डी जो है वो डक्ट है from liver, duct from liver. C जो है वो कॉमन हिपेटिक डक्ट है, सॉरी कॉमन बाइल डक्ट है, इसमें सिस्टिक डक्ट आकर ओपन हो रहा है तो एक कॉमन बाइल डक्ट है। ए जो है वो पेनक्रियाटिक डक्ट है, ई जो है वो ड्यूडेनम है, ग्रहणी वाला भाग, और बी जो है वो कॉमन हिपेटो पेनक्रियाटिक डक्ट है। तो देखा जाए वन बाई वन अगर इसे, तो ए जो है वो कॉमन बाइल डक्ट दे रखा है, तो ए जो है वो कॉमन बाइल डक्ट नहीं है, गलत हुआ। दूसरे ऑप्शन में ए पेनक्रियाटिक डक्ट है, बिल्कुल सही ही है ये। बी जो है वो बी कॉमन हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट है, ठीक है जी, बी लेबलिंग भी ठीक है। सी जो है वो कॉमन बाइल डक्ट था, देखा जा रहा है, तो सी जो है बेटा वो कॉमन बाइल डक्ट है, ये भी सही हुआ। जी जो है वो डी है डक्ट फ्रॉम लीवर, ये भी सही हुआ। तो आंसर नंबर या ऑप्शन नंबर जो है वो सेकंड यहां पर लग रहा है फिलहाल। चलिए आगे भी चेक कर लेते हैं। ई ड्यूडेनम दे रखा है, बिल्कुल ई ड्यूडेनम है। एफ गॉल ब्लेडर दे रखा है, तो एफ बिल्कुल गॉल ब्लेडर है। तो देखा जाए थर्ड ऑप्शन को, तो थर्ड ऑप्शन में फर्स्ट हिपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट है, कट हो गया। ए जो है वो गॉल ब्लेडर दे रखा है, कट हुआ। तो आंसर नंबर चला गया अपना, सॉरी ऑप्शन नंबर चला गया अपना सेकंड। तो 19 नंबर में ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट है 20 नंबर क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है कि एक डायग्राम देकर, ये डायग्राम जो है एक्सचेंज ऑफ गैसेस और ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस के रिगार्डिंग यहाँ पर मेंशन किया गया, जहां पर हमें पार्शियल प्रेशर के बारे में अक्सर बात करनी होती है। Choose the appropriate option which incorrect labelling of partial pressure. हाँ जी, ध्यान दीजिएगा बेटा कि आंशिक दाब के असत्य लेबलिंग के साथ उपयुक्त मिलान जी। तो हमें ऐसा एक ऑप्शन देखना है जिसमें गैसों का जो पार्शियल प्रेशर है, आंशिक दाब जो है, वो गलत मिलान किया गया है। तो ए, ए में अगर हम बात करते हैं एल्वलाई जो है, उस एल्वलाई का जो एयर है वहां पर फिल रहता है, तो यहां पर ए में पार्शियल प्रेशर जो है ऑक्सीजन का वो 104 mmHg होता है और CO2 का जो है वो CO2 का बहुत ही कम है। यहाँ पर बी की बात करें तो बी में पार्शियल प्रेशर जो है ऑक्सीजन का वो 95 mmHg है और CO2 का जैसे कि आप जानते ही हैं 40 mmHg है यहाँ पर। सी में अगर हम बात करते हैं तो पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का यहाँ पर 40 है और CO2 का पार्शियल प्रेशर यहाँ पर 45 है। ठीक है जी बेटा, तो यहां पर हमें दिया गया है कि ए जो है वहां पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का 159 है, जबकि यहां पर होता कितना है 104। So first is wrong. Second B, partial pressure of oxygen 95 mmHg, तो बी में बिल्कुल ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर 95 mmHg है, तो करेक्ट है ये। C, partial pressure of oxygen 45, यहां पर हम जैसा कि जानते हैं कि ये वाला पार्ट जो है ये सिस्टेमिक वेन्स है, यानी दैहिक सिराएं हैं जहां पर पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का 40 होता है, तो ये भी लेबलिंग गलत है। तो ए और सी वाला ऑप्शन देखा जाए तो ए और सी वाला ऑप्शन चला जाता है सेकंड, सो इसका आंसर हो गया गलत मिलान के साथ सेकंड, करेक्ट। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, how many atoms of oxygen are carried by one molecule of haemoglobin. अब जैसा कि हम बात करते हैं कि एक सिंगल हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल जो होता है वो मैक्सिमम, वो मैक्सिमम 4 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को कैरी कर सकता है। बट यहां पर हमसे एटम्स के बारे में पूछा गया है। अगर एक ऑक्सीजन की बात की जा रही है तो दो एटम है और टोटल एटम्स का नंबर कितना हो गया, 8। तो option number fourth is correct. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की। What would be the heart rate if a person of a person if the cardiac output is 6 litre, blood volume in the ventricles at the end of diastole is 100 ml and at the end of ventricular systole is 40 ml। ये कहता है कि 100 ml blood जो होता है वो 100 ml blood ventricles में फिल होता है। वेंट्रिकल जो होते हैं उन वेंट्रिकल्स के सिस्टोल से पहले, वेंट्रिकल जो होते हैं उनमें संकुचन से पहले 100 ml blood उसमें भरता है। अब ये कहता है कि जब इनमें संकुचन होता है तो संकुचन के बाद इसमें से ब्लड बाहर निकल जाता है, जिसको हम जो है वो स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। कार्डियक आउटपुट वहां से निकल जाता है। अब इसमें से, इसमें से 100 ml blood में से वो कह रहा है कि 40 ml blood अभी भी यहां बचा पड़ा है। इसका मतलब कितना ब्लड जो है यहां से पंप हुआ, 60 ml। ठीक है, तो 60 ml blood यहां से पंप किया गया। अब बात यह आती है बेटा क्या कि उस आदमी का जो कार्डियक आउटपुट है वो कार्डियक आउटपुट 6 लीटर है। 6 लीटर का मतलब 6000 ml, 6000 ml। हमसे उसने हार्ट बीट रेट के बारे में पूछा है, ठीक है, तो 6000 अपॉन 60, ओके, तो ये हुआ, ये हुआ, ये, तो देखा जाए तो हार्ट बीट रेट कितना आया, 100 बीट्स पर मिनट। तो आप कह सकते हो cardiac output upon stroke volume, ठीक है, इससे आपका हार्ट बीट रेट आ जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो करेक्ट हो जाता है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। Next question, the tunica media is comparatively B in the A. तो ए और बी क्या है, तो देखो बेटा, आर्टरी और वेन की अगर हम बात करते हैं तो वेन जो होता है उसका ट्यूनिका एक्सटर्ना, जो बाहर वाली कवरिंग होती है वो ट्यूनिका एक्सटर्ना थिक होती है, ठीक है बेटा, और इसमें होती है आर्टरी में थिन। जो बीच वाला लेयर है ट्यूनिका मीडिया जिसको हम कहते हैं वो आर्टरी में बेटा थिक होती है और वेन में वो कैसा होता है, थिन होता है। तो यहां पर बात किसके बारे में हुई है, ट्यूनिका मीडिया के बारे में। तो ट्यूनिका मीडिया जो है बेटा वो आर्टरी के अंदर कैसा है, थिक है, तो ए लेकिन गलत दे दिया ना क्योंकि थिन दे रखा है, कैपिलरी का कोई ऑप्शन नहीं है यहां पर। वेन की अगर हम बात करते हैं तो वेन के अंदर ट्यूनिका मीडिया कैसा होता है बेटा, थिन होता है, यहां पर वेन के अंदर थिक दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो करेक्ट हो जाता है। ध्यान रखिएगा ट्यूनिका मीडिया आर्टरी में मोटा होता है और वेन में कैसा होता है, पतला होता है।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन है जहां पर क्या बोला गया है कि लेबलिंग को पहचानिए और लेबलिंग को पहचानने के बाद बताइए कि क्या क्या यहां पर मेंशन है। तो देखा जाए तो बेटा ए जो है वो फ्रंटल बोन है, ठीक है जी, ये जो है ये पेराइटल बोन है, ये जो है ये टेम्पोरल बोन है, और यहां बात की जाए तो ये ऑक्सीपिटल बोन है। नंबर यहां पर हमें दिया नहीं गया है तो हमारा क्वेश्चन थोड़ा आसान बन जाता है। तो जरा चेक करें कि बी क्या है, बी पेराइटल बोन है, यहां पर ए को पेराइटल बोन दे रखा, फर्स्ट ऑप्शन कट गया। बी पेराइटल बोन है, ठीक है। ए जो है वो ऑक्सीपिटल बोन दे रखा है, जबकि ए फ्रंटल बोन है, तो ऑप्शन कट गया। बी पेराइटल बोन है, डी ऑक्सीपिटल बोन है, तो बिल्कुल डी ऑक्सीपिटल बोन है और बी पेराइटल है। ए फ्रंटल है, सी टेम्पोरल है, ए फ्रंटल है, सी टेम्पोरल है, ए फ्रंटल है, सी टेम्पोरल है, ठीक है जी। थर्ड ऑप्शन ठीक ठाक लग रहा है अभी। ए पेराइटल है, कट गया, हमारा ऑप्शन चला जाता है कौन सा, थर्ड। तो थर्ड ऑप्शन यहां पर हो जाता है करेक्ट। देख लें जरा, करेक्ट ही पूछा गया, बिल्कुल करेक्ट ही पूछा गया है, तो थर्ड ऑप्शन यहां पर करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, मैचिंग का क्वेश्चन है, क्या पूछा गया इसमें, select the mismatch pair of vertebra and their related information. तो ये कह रहा है कि कशेरुक दंड जो है हमारा वर्टिब्रल कॉलम, उसकी जो वर्टिब्राज है उसके फंक्शंस के बारे में मिसमैचिंग बताइए हमें। ये कहता है थोरेसिक वर्टिब्रा, हम सारे जानते हैं थोरेसिक वर्टिब्रा का नंबर होता है ट्वेल्व, ठीक है। वक्षीय भाग की कशेरुकाओं की संख्या होती है बारह। आप सभी जानते हैं कि वक्षीय कशेरुकाओं के साथ अपनी जो रिब्स होती हैं वो रिब्स डोर्सल साइड पर अटैच रहती हैं। तो यहां पर क्या दिया गया है, ये डोर्सल वॉल बनाती है थोरेसिक केज का, बिल्कुल सही बात है। वक्षीय पिंजरा जो होता है उसकी पृष्ठ दीवार ये बनाती है। सर्वाइकल वर्टिब्रा, सर्वाइकल वर्टिब्राज का नंबर जो होता है वो सेवन होता है। तो मोस्ट ऑफ जो वर्टिब्रेट्स होते हैं, दो एक्सेप्शन है, जैसे कि सी काउ समुद्री गाय और ब्रेडियाप्स, उनको अगर हम छोड़ देते हैं तो बाकी सभी अधिकांश कशेरुकियों के अंदर इनकी संख्या सात होती है, लेकिन यहाँ पांच दे रखी है और हमसे मिसमैचिंग ही पूछा जा रहा है। तो अभी सेकंड ऑप्शन ठीक ठाक लग रहा है कि ये चला जाएगा। चलिए थर्ड ऑप्शन पे चलते हैं। लंबर वर्टिब्रा, लार्जेस्ट वर्टिब्रा, बिल्कुल सही बात है। वर्टिब्रा में क्या होता है, सर्वाइकल से आप थोरेसिक, थोरेसिक से आप लंबर और फिर जो है अपना सेक्रल और कॉक्सियल की तरफ जाते हैं। तो ऊपर से नीचे की तरफ जाने पर इन वर्टिब्राओं का आकार जो होता है वो बड़ा होता जाता है। इस कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ लार्जेस्ट वर्टिब्रा की बात की गई है, लंबर वर्टिब्रा बोला गया है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ हमसे मिसमैचिंग पूछी गई है, ठीक है, तो आप थर्ड ऑप्शन के ऊपर ना जाइएगा। कॉक्सियल वर्टिब्रा फ्यूज होने के बाद कॉकिक्स बनाती है एडल्ट्स में, बिल्कुल सही बात है। मिसमैचिंग पूछा गया, मिसमैचिंग के रिगार्डिंग के अंदर, गलत के रिगार्डिंग के अंदर आपका सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ओके, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, which of the following statement are correct, कौन सा सही है? Reabsorption of water occurs passively in the initial segment of nephron, ठीक है यहां तक। Nitrogenous waste are absorbed by passive transport, बिल्कुल। Conditional reabsorption of sodium and water take place in DCT, बिल्कुल। यहां हम जानते हैं एल्डोस्टेरोन, एल्डोस्टेरोन और एडीएच हार्मोन की प्रेजेंस में ये देखने को हमें मिलता है। DCT is capable of selective secretion of hydrogen, potassium and ammonia to maintain pH and sodium potassium balance in blood, बिल्कुल सही बात है। जो सेलेक्टिव सिक्रेशन होता है उसमें डीसीटी में सोडियम, अरे हाँ बिल्कुल, डीसीटी के अंदर जो है वो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के अलावा पोटेशियम और अमोनिया, इनका जो है वो सेलेक्टिव सिक्रेशन होता है। और इससे क्या होता है कि जब हाइड्रोजन आयंस जो है वो सिक्रेट होंगे और पोटेशियम आयन सिक्रेट होंगे, तो ये क्या काम करने के लिए हो रहा है सब कुछ। हाइड्रोजन आयन सिक्रेट होने का मतलब पीएच का बैलेंसिंग चल रहा है, क्योंकि एक तरफ जो है वो बाइकार्बोनेट्स का रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, दूसरी तरफ हाइड्रोजन आयंस का सिक्रेशन हो रहा है। सोडियम और पोटेशियम के बैलेंस को मेंटेन करने के लिए सोडियम का रीएब्जॉर्प्शन किया जा रहा है और पोटेशियम का सेलेक्टिव सिक्रेशन। बिल्कुल ऑप्शन नंबर या फिर आप कहें कि स्टेटमेंट नंबर फाइव जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। सिक्स पे चलते हैं। Substances like glucose, amino acids, sodium etcetera in the filtrate are reabsorbed actively. Okay, actively दे रखा है तो एक्टिवली की वजह से गलत हो गया। तो हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स बनते हैं like first, second, third, fourth, fifth, ऐसा कोई स्टेटमेंट है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ हमारा चला जाता है इसमें second, third, fourth, fifth. Okay, यहां सिक्स्थ है दे रखा है, सिक्स्थ गलत है बेटा, तो पहला भी गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया, तीसरा भी गलत हो गया, क्योंकि सिक्स्थ को देख लीजिए, सिक्स्थ गलत है, जहां पर है वो ऑप्शन चूज कर नहीं सकते हम, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट चला जाएगा यहां पर। ओके, नेक्स्ट चलें जरा। On an average how much amount of blood is filter by the kidney per minute. सभी जानते हैं हम 1100 से 1200 ml टोटल ब्लड जो पंप होता है उसका one fifth M L, sorry one fifth जो है उसका पार्ट होता है, वन फिफ्थ पार्ट होता है टोटल ब्लड जो है वो ब्लड पंप करता है जो अपना हार्ट, उसका वन फिफ्थ है 1100 टू 1200 ml। Next चलें जरा, बहुत ही ट्रिकी सा क्वेश्चन है, ट्रिकी है। नेक्स्ट देखें जरा, which of the following factor is responsible for the formation of concentrated urine. इनमें से कौन सा जो कारक है वो एक सांद्रित मूत्र के निर्माण के लिए उत्तरदायी है? Secretion of erythropoietin by juxta glomerular complex, नहीं, इसका कोई रोल नहीं माना जाता यहां पर। Hydrostatic pressure during glomerular filtration, ये तो फिल्ट्रेशन के रिगार्डिंग है, जो है वो कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन के रिगार्डिंग है नहीं। Low level of antidiuretic hormone, अगर एडीएच का लेवल कम होगा तो इससे यूरिन जो है वो बेटा डायलेट होगा, ना कि कॉन्सेंट्रेटेड होगा, तो गलत हुआ। Maintaining hyper osmolarity towards inner medullary interstitium in the kidneys, okay, तो आप जानते हैं कॉर्टेक्स के अंदर 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर ऑस्मोलरिटी होता है। फिर अगर आउटर मेडुला की बात करें तो 600 मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है।
फिर ये हो गया आउटर मेडुला। फिर मिडल मेडुला की अगर हम बात करते हैं तो 900 मिली ऑस्मोल पर लीटर और इनर मेडुला में 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर। जैसा कि हम जानते हैं कि ऐसा हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, यहाँ पर 300, 600, 900, 1200। तो ये जो इंटरस्टिशियम है, मेडुलरी इंटरस्टिशियम, इसकी हाई ऑस्मोलरिटी जो होती है या हाइपर ऑस्मोलरिटी जो होती है, ये एक्चुअली वाटर रीएब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि अपना यूरिन जो होता है वो काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होता है। काफी ज्यादा का मतलब अपना जो इनिशियल फिल्ट्रेट बनता है, शुरुआत में जो फिल्ट्रेट होता है, निस्यंदन जो होता है, उसकी ऑस्मोलरिटी 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर होती है। परंतु जो मूत्र हम उत्सर्जित करते हैं उस मूत्र की जो है वो सांद्रता होती है क्या, 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर। इसका मतलब इनिशियल फिल्ट्रेट की तुलना में हमारा यूरिन जो है वो 4 टाइम्स कंसंट्रेटेड हो जाता है। So option number 4 is correct. Okay, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे प्रोसीड करते हैं। Consider the following hormones. Hormones को जरा ध्यान से पढ़िएगा और इनको क्या करना है, करेक्ट सीक्वेंस में जमाना है। बिल्कुल बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। TRH thyroid releasing hormone, no doubt आप सभी जानते हैं कि हाइपोथैलेमस जो होता है उस हाइपोथैलेमस की न्यूक्लियाई जो है वो इसको रिलीज करती हैं सिंथेसिस करने के बाद। Then ये एंटीरियर पिट्यूटरी पर काम करता है। एंटीरियर पिट्यूटरी जो है वो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन बनाता है और थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जाकर एक्ट करता है थायराइड ग्लैंड पर, और थायराइड ग्लैंड इसके रेस्पॉन्स में थायरोक्सिन हार्मोन प्रोड्यूस करता है। तो सीक्वेंस देखा जाए तो फर्स्ट जो है वो आ जाता है कौन सा, टीआरएच, ओके ए आ गया। सेकंड जो आ जाता है वो आ जाता है बेटा टीएसएच, और थर्ड आ जाता है कौन सा, थायरोक्सिन। सो ए, ए के बाद आ जाता है बेटा कौन सा, सी और बी। तो first option is correct option, match कर लीजिएगा। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। If a person has lost a gland in an accident and suffering from the decreased heart rate, breathing rate, low temperature and increased level of TSH. Okay, TSH के बारे में दिया ना। एक तो उसने क्या कहा कि उसकी हृदय दर, उसकी श्वसन दर, उसका शरीर का तापमान और उसके शरीर में TSH thyroid stimulating hormone का लेवल बढ़ रखा है। तो इसके शरीर की नष्ट हुई ग्रंथि कौन सी होनी चाहिए? इसके शरीर की नष्ट हुई ग्रंथि जो है वो थायराइड ग्रंथि होनी चाहिए। पीयूष ग्रंथि, जनद, इसको हटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि thyroid gland thyroxine hormone produce करती है। थायरोक्सिन हार्मोन जो होता है वो हार्ट बीट रेट को बढ़ाता है, वो बीएमआर को रेगुलेट करता है, इससे अपनी श्वसन दर बढ़ती है, और जब मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा तो अपने शरीर का तापमान भी बढ़ेगा। और टीएसएच का लेवल बढ़ा हुआ है, इसका मतलब कि ग्लैंड जो है वो कहीं ना कहीं उसमें एबनॉर्मलिटी है, जिसकी वजह से वो प्रॉपर्ली थायरोक्सिन हार्मोन नहीं बना पा रही है, और संकेत में या फिर एक प्रेरण के रूप में थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन बार बार वहाँ से रिलीज किया जा रहा है, और कहाँ से, कहाँ से, एंटीरियर पिट्यूटरी से, जिसकी वजह से ब्लड के अंदर टीएसएच का लेवल बढ़ा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाता है बेटा, थर्ड। ओके नेक्स्ट देखें जरा, which of the following nervous system By which impulse travel from CNS to viscera and from viscera to CNS. Viscera means body के ऑर्गन्स, जो विसरल ऑर्गन्स है, स्मूथ ऑर्गन्स, जहां पर स्मूथ मसल्स वगैरह पड़ जाए, तो विसरल ऑर्गन्स के रिगार्डिंग जो नर्वस सिस्टम है बेटा, उसको हम विसरल न्यूरल सिस्टम कहते हैं। अपनी एनसीईआरटी में एक बहुत ही अलग से सेपरेट लाइन ही लिखा हुआ आपको मिलेगा कि विसरल न्यूरल सिस्टम जो है, वो विसरल न्यूरल सिस्टम का काम होता है कि जो विसरल ऑर्गन्स है उन विसरल ऑर्गन से सिग्नल सीएनएस तक लेके जाना और सीएनएस से वापस से विसरल ऑर्गन्स तक उसको पहुंचाना। ओके, नेक्स्ट देखें जरा, when a stimulus, जब एक स्टिमुलस जो थ्रेशोल्ड वैल्यू का है या उससे ऊपर के लेवल का है, applied at the site on the polarise membrane. Polarise membrane का मतलब क्लियर है, इनर सरफेस जो है बेटा, उस इनर सरफेस पर जो है वो नेगेटिव चार्ज है, इनर सरफेस पर कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, और आउटर सरफेस पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है। ठीक है, ये पोलराइज मेम्ब्रेन है। इसके ऊपर अगर हम थ्रेशोल्ड स्टिमुलस अप्लाई करते हैं, then what will not happen. Okay, इस साइट पर क्या नहीं होगा, membrane freely permeable to sodium ions, rapid influx of sodium. अगर थ्रेशोल्ड देंगे तो यहां पर सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल खुलेंगे, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल खुलेंगे। सो ठीक है यहां तक। Reversal of polarity, that is outer surface positively charge and inner surface is negatively charge. नहीं, पोलैरिटी रिवर्स होगा तो इनर सरफेस पे नेगेटिव चार्ज आएगा और आउटर सरफेस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। ऐसा इनर सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज आना चाहिए, आउटर सरफेस पर नेगेटिव चार्ज आना चाहिए, क्योंकि सोडियम अंदर जाएगा, इससे इनर सरफेस का चार्ज जो है मतलब एक्शन पोटेंशियल जनरेट होना है, तो ये वाला पॉइंट जो है ये नहीं होगा। मेम्ब्रेन इंपरमिएबल टू पोटेशियम, बिल्कुल जब थ्रेशोल्ड देंगे तो यहाँ के जो पोटेशियम आयन चैनल्स होते हैं बेटा वो क्लोज हो जाते हैं। So option number is <coughs> three, three option number जो है वो यहां पर इनकरेक्ट है, वो नहीं होगा, क्योंकि अगर पोलैरिटी रिवर्स होगी तो आउटर सरफेस जो है वो नेगेटिव चार्ज होना चाहिए और इनर सरफेस पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, जबकि यहां पर उल्टा दे दिया। यहां पर क्या दे दिया कि आउटर सरफेस पॉजिटिव चार्ज और इनर सरफेस कैसा नेगेटिव, जबकि वो तो पहले से ही है, जबकि वो तो क्या है थ्रेशोल्ड अप्लाई करने से पहले से ही वहां पर प्रेजेंट है, तभी तो उसको अपने पोलराइज मेम्ब्रेन कह रखा है। नेक्स्ट देखें जरा, in human brain is covered by three cranial meninges, which of the following is correct sequence of these meninges from inner to outer. Okay, inner का मतलब हो गया पायामेटर, ठीक है, पायामेटर के बाद आप जानते हैं अरेक्नोइड आती है, अरेक्नोइड के बाद आ जाती है कौन सी, dura mater, inner to outer. तो देखिए जरा पायामेटर, ड्यूरामेटर आ गया, गलत कट गया, पायामेटर अरेक्नोइड, ठीक है, ड्यूरामेटर, ऑप्शन नंबर फोर चला जाता है। ये तो दोनों वैसे ही गलत हो गए। क्लियर है, बहुत ही आसान सा पेपर है अपना ये।
के क्वेश्चन, बॉटनी के क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं। Select the wrong statement. First plant to form embryo were bryophyte. Bryophyte में सबसे पहला एम्ब्रियो बना था, रॉन्ग पूछा है।
First plant to have seed, gymnosperm में पहले सीड बने थे। Gymnosperm are the first to have the heterospory. First ये गलत हो रहा है क्योंकि हेटेरोस्पोरी सबसे पहले हमें सिलेजिनेला में देखने को मिली थी, इसीलिए कहते हैं सीड हैबिट सबसे पहले सिलेजिनेला में स्टार्ट हो गई थी। सिलेजिनेला वो प्लांट है जिसमें हेटेरोस्पोरी सबसे पहले स्टार्ट हुई थी, है ना। टेरिडोफाइट वो प्लांट है जिनमें हेटेरोस्पोरी होमोस्पोरी दोनों पाई जाती है। ब्रायोफाइट में सिर्फ होमोस्पोरी होती है, जिम्नो और एंजियो में हमेशा हेटेरोस्पोरी होती है, ऐसे हमें याद रखना होगा। तो ये गलत होता हुआ नजर आ रहा है। जाइगोटिक मियोसिस होती है तो हमारे लिए करेक्ट आंसर थर्ड बन जाता है। नेक्स्ट, ये कुछ डायग्राम दिए गए हैं, है ना। डायग्राम में examine the figure A B C D in which one of the following four options all the A B C D, है ना, इनके लिए सही चुनना है। तो आप इसको याद रखना, अक्सर ये कारा पूछा जाता है, कारा डी में कहाँ नजर आ रहा है, देख लो, डी में पोलिसिफोनिया, डी में फाइकस, कारा ये जा रहा है, ये भी हो रहा है, तो अपना सेकंड करेक्ट आंसर बन जाता है। बाकी सब को एज it is देख लेना, ऐसे ही आते हैं। नेक्स्ट, मियोसिस का क्वेश्चन है, मतलब सेल डिवीजन का क्वेश्चन है। इसमें पूछा है कि जंतुओं में समसूत्री कोशिका विभाजन सामान्यतः द्विगुणित कोशिका कायिक कोशिका में दिखाई देता है, बिल्कुल सही है। पादपों में समसूत्री विभाजन अगुणित द्विगुणित दोनों में देखने को मिलता है। देखो अगुणित कहाँ मिलता है, जैसे आपकी एल्गी है, एल्गी अगुणित है, एल्गी की जो स्पोर बनता है ना, चाहे वेजिटेटिव हो चाहे रिप्रोडक्टिव, इसमें जो मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर बनता है वो माइटोसिस से बनता है। किससे बनता है? माइटोसिस। तो अल्टीमेटली हमें हैप्लॉइड कंडीशन में भी माइटोसिस मिल जाएगी और डिप्लॉयड में तो माइटोसिस मिलती ही मिलती है। तो ये करेक्ट होते हुए नजर आ रहा है। अर्धसूत्री विभाजन द्विगुणित कोशिका में दिखाई देता है, बिल्कुल सही है। अर्धसूत्री विभाजन अगुणित, अगुणित में कभी नहीं होगा, तो डी कभी भी सही नहीं हो सकता, ए बी सी सही है। सेकंड हमारे लिए करेक्ट आंसर वही बनता है। नेक्स्ट, यह देखा गया है कि हृदय कोशिका कोशिका विभाजन प्रदर्शित नहीं करती हैं, ये कोशिकाएं आगे विभाजन नहीं होती हैं जो जीवन फेज में होती हैं, प्रावस्था से बाहर आकर कोशिका चक्र की एक निष्क्रिय अवस्था जो कि जी नॉट कहलाती है, प्रावस्था में कहलाती है, प्रवेश करती है, रिक्त स्थान को भरिए। तो जी नॉट कहीं और नहीं, जी नॉट आपका जी वन का ही पार्ट है, यहाँ पर आपको जी नॉट मिल जाएगा, ठीक है। तो जी वन के अंदर है और अवस्था कहलाती है जी not. Fourth इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, कवक की कोशिका भित्ति मुख्यतः कौन से पॉलीसेकेराइड से बनी होती है? याद रखना काइटिन, काइटिन से बनी होती है, एनसीईआरटी में लिखा है।
निम्न कथन को पढ़िए, ठीक है। रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, आपको करेक्ट चुनना, <laughs> सत्य चुनना है, ठीक है। कहा जाता है कि the bacteria are very very simple in structure but complex in behaviour, compare compared so many other organism bacteria as a group so the most extensive metabolic diversity, सही जा रहा है। Some bacteria, some of the bacteria are autotrophs, ये भी सही है। Most of the bacteria are heterotrophs, ये भी सही है। Bacteria possess cell wall, cell wall भी है, तो इसमें फाइव ऑल करेक्ट जा रहे हैं, आप इस पर कंफ्यूज ना हो, सभी करेक्ट हैं। सेकंड इसका राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट बढ़िया है, नॉस्टॉक पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये हेट्रोसिस्ट है, क्या है? हेट्रोसिस्ट। और ये है कौन? नॉस्टॉक। कौन है ये? ये नॉस्टॉक एक साइनोबैक्टीरिया बीजीए का मेंबर है और इसमें बाहर की तरफ जो बी है वो म्यूसिलेजिनस कवरिंग हमें नजर आ रही है, तो ए हेट्रोसिस्ट है। नॉस्टॉक देखो कहाँ है, यहाँ पर है। एंडोस्पोर है नहीं, तो अपना करेक्ट आंसर फर्स्ट बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, गलत को चुनना है। सॉल्टी एरिया हेलोफिल सही है। हॉट स्प्रिंग थर्मोएसिडोफिल बढ़िया। Marshy area methane, hot spring में सब नहीं होंगे, ऑल बैक्टीरिया नहीं होंगे, कुछ बैक्टीरिया होंगे वो भी आर्की बैक्टीरिया, तो गलत यानी कि फोर्थ करेक्ट आंसर है दिए गए।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमें, which of which one of the following set of item in option 1 to 4 is not correctly categorized with one exception in its, कि एक से चार तक जो विकल्प हमें दिए गए हैं उन विकल्पों में से जीव के नाम, उसके वर्ग और इनके एक अपवाद के लिए सही प्रकार से वर्गीकृत कौन सा नहीं किया गया है। बाकी सारे सही हैं एक को छोड़कर। देखिए लॉक्यूस्ट, एपिस और सिल्वरफिश। सिल्वरफिश आप जानते हैं ये सारे के सारे जो हैं बेटा ये ऑर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं। किसे बिलोंग करते हैं? ऑर्थ्रोपोडा फाइलम से। विंग्ड इंसेक्ट्स हैं, बिल्कुल ही इंसेक्ट्स हैं, ठीक है। सिल्वर फिश भी जो है बेटा एक इंसेक्ट होता है। एक्सेप्शन जो है वो सिल्वर फिश, इसमें विंग्स नहीं होते हैं। इसमें क्या नहीं होते? विंग्स, बिल्कुल सही कैटेगराइज किया गया। नेरीस, फेरिटेमा, हिरुडिनेरिया, ये जो है बेटा अपन जानते हैं एनेलिडा फाइलम के मेंबर है। ओके, मोनोसियस बताया है, लेकिन नेरीस जो होता है बेटा वो मोनोसियस नहीं होता, वो डायोसियस होता है, करेक्टली कैटेगराइज किया गया है। टीनिया, फेशियोला और प्लेनेरिया एंडोपैरासाइट्स बताए गए, लेकिन प्लेनेरिया जो होता है बेटा जो फ्रेश वाटर में मिलता है, वो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो वो आपका जो है वो एंडोपैरासाइट नहीं है। Prawn, cockroach and Apis, Malpighian tubules, Apis जो है उसमें मेलपिगियन ट्यूब्यूल नहीं होती इसके अकॉर्डिंग, बट एपिस तो क्या है बेटा, इंसेक्ट है, कॉकरोच भी क्या है, इंसेक्ट है, तो इन दोनों में मेलपिगियन ट्यूब्यूल्स होती हैं। प्रोन जो होता है उस प्रोन के अंदर हम जानते हैं एज ए एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है वो ग्रीन ग्लैंड्स होती है। क्या होती है? Green glands. Is that clear? Okay, तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा बेटा? फोर्थ। नेक्स्ट देखा जाए जरा, <coughs> sorry, which of the following is not a matching pair of an animal and a certain character its exhibit. Obelia की बात करें तो मेटाजेनेसिस शो करता है, बिल्कुल इसमें पोलिप एंड मेडुसा दोनों फॉर्म होती हैं। Taenia solium, alimentary canal absent, ठीक है, absorb nutrient from the host directly through the body surface, बिल्कुल एंडोपैरासाइट है, करता है ये ऐसा कुछ, ये इसका पैरासाइटिक एडेप्टेशन भी है। Echinoderms, free swimming larva is present, because echinoderms जो होते हैं बेटा वो एक्सक्लूसिवली मेराइन वाटर के होते हैं, फ्री स्विमिंग एनिमल्स ये होते हैं, तो सही है। नेरीज, पैरापोडिया आर प्रेजेंट, बिल्कुल लोकोमोटरी ऑर्गन इनके अंदर पैरापोडिया होते हैं, which helps in crawling, but ये क्राउलिंग में नहीं, ये इसको स्विमिंग में हेल्प करते हैं, तो क्राउलिंग की वजह से गलत हो गया और हमसे गलत ही पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट क्या दिया गया है? The following are figure of representative reptiles with their characteristics, choose the options which is not correct. First क्या है बेटा? किमेलोन ट्री लिजार्ड है, बिल्कुल सही बात है। ये crocodile having four chamber heart, बिल्कुल एक्सेप्शन है ये रेप्टाइल्स का। It is tortoise with two chamber heart, two chamber heart है, इसका मतलब गलत है। It is poisonous land snake with neurotoxic venom, बिल्कुल कोबरा की यहां पर बात की गई है, तो ये बिल्कुल सही है। तो नोट पूछा गया है ना, तो नोट के लिए आपका थर्ड ऑप्शन चला जाएगा। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट देखें जरा, read the following statement with respect to cockroach. Cockroach के बारे में सही विकल्प जो है या कथनों को पढ़ना, इसमें से कितने कथन सही हैं? Is are correct. Hypopharynx act as tongue, बिल्कुल हाइपोफेरिंग्स जो है वो एक जीवा की तरह कार्य करता है। Antenna have sensory receptors that helps in the monitoring the environment, बिल्कुल <coughs> एंटीना जो होता है बेटा उस पर सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं जो एनवायरनमेंट के सेंस का पता करने का काम करते हैं। Tegmina are transparent membranous wings and are use in flight, गलत हो गया बेटा। टेगमिना जो होती है तो कवरिंग होती है, तो फोर विंग्स को कहते हैं अपन, और फ्लाइंग में हेल्प करते हैं हिंड विंग्स, जिनको हम मेटाथोरेसिक विंग्स भी कहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कॉकरोच में टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, और जो जो थोरेसिक पार्ट है उसमें तीन सेगमेंट है, प्रोथोरेसिक, मेसोथोरेसिक और मेटाथोरेसिक। बट आप जानते हैं कि प्रोथोरेसिक पर कोई विंग्स होते नहीं है, मेसोथोरेसिक और मेटाथोरेसिक सेगमेंट पर आपको विंग्स देखने को मिलते हैं। जो मेसोथोरेसिक विंग्स हैं वो हेल्प नहीं करते फ्लाइट में, मेटाथोरेसिक विंग्स हेल्प करते हैं, तो गलत हो गया। Head is formed by fusion of the six segments, बिल्कुल सही बात है। <coughs> कितने स्टेटमेंट करेक्ट हो गए बेटा? तीन स्टेटमेंट करेक्ट हो गए, गलत हो गया।
Heparin is secreted by the cells present in. Heparin secrete करने वाली सेल्स का नाम क्या बेटा? Mast cells. ओके, इसके अलावा और कौन करता है बेटा? बेसोफिल्स। ठीक है जी, तो बेसोफिल्स कहां पर प्रेजेंट है बेटा? बेसोफिल्स होती है ब्लड के अंदर। मास्ट सेल कहां पर है बेटा? मास्ट सेल होती है एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू में, सही है, बिल्कुल है। दूसरा गलत है। तीसरा फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू बिल्कुल सही जाता है। More than one option is correct, बिल्कुल जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाता है? Fourth. Is that clear? Histamine, serotonin और हिपेरिन तीनों केमिकल दोनों ही सेल रिलीज करती हैं। नेक्स्ट क्या बोला गया बेटा? Find the correct statement for the node of Ranvier. तो आप जानते हैं बेटा नोड ऑफ रेनवियर <coughs> एक माइलिनेटेड न्यूरॉन जो होता है, उस माइलिनेटेड न्यूरॉन का वो रीजन जहां पर माइलिन शीथ नहीं है उसको हम नोड ऑफ रेनवियर कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं? Node of Ranvier. तो नोड ऑफ रेनवियर जो है उसकी अगर हम बात करते हैं तो नोड ऑफ रेनवियर वो रीजन है बेटा जहां पर स्वान सेल तो है, यहां पर, यहां पर, यहां पर स्वान सेल्स तो है बेटा, but but listen very carefully, node of Ranvier जो है बेटा वहां पर स्वान सेल माइलिन शीथ नहीं बनाता है। एक्चुअली जो स्वान सेल है उस स्वान सेल की अगर हम बात करें तो स्वान सेल की जो कवरिंग होती है उस कवरिंग को हम कहते हैं न्यूरिलेमा। कवरिंग को हम क्या कहते हैं? न्यूरिलेमा। तो आप ये जरूर कह सकते हैं कि जो माइलिन शीथ है वो डिसकंटिन्यूअस लेयर है, but neurilemma is continuous layer. क्यों? क्योंकि पूरे के पूरे एक्सॉन के ऊपर सेल्स प्रेजेंट है, स्वान सेल्स हर जगह पर स्वान सेल प्रेजेंट है। कहीं पर उन्होंने क्या बनाया? माइलिन शीथ बनाया, और कहीं पर नहीं बनाया। जहां पर नहीं बनाया उसको हम नोड ऑफ रेनवियर कहते हैं। So covered by the myelin sheath, क्या नोड ऑफ रेनवियर कवर होती है माइलिन शीथ से? नहीं होती, गलत है। माइलिन शीथ is discontinuous, बिल्कुल सही बात है, माइलिन शीथ डिसकंटिन्यूअस होता है क्योंकि नोड ऑफ रेनवियर पर वो नहीं होता है। न्यूरिलेमा इज डिसकंटिन्यूअस, गलत हो गया क्योंकि न्यूरिलेमा कॉन्टिन्यूअस होती है। Both myelin sheath and neurilemma are discontinuous, गलत हो गया। आंसर नंबर चला गया बेटा कौन सा? सेकंड।
यहाँ से फिर साइटोलॉजी के क्वेश्चन आ रहे हैं। कोशिका, चलो ये भी है, select wrong statement, all organism are composed of cell, सही है। Unicellular organism are capable of independent existence, कर सकते हैं। Anything less than complete structure of a cell ensure independent living. देखो आ, ये है anything less than a complete structure of a cell can not ensure, है ना। कोशिका से कम संपूर्ण संरचना स्वतंत्र जीवन को निश्चित करती है। कोशिका से कम कोई भी संरचना जीवन को संपन्न नहीं करती है, याद रहे। तो ये इसका रॉन्ग हो जाएगा।
एनसीईआरटी के जहाँ पर सेल थ्योरी पढ़ाई गई है वहाँ पर ये बात लिखी गई है, less than cell no any, uh, substance may represent non, uh, may represent, uh, independent existence. कोशिका ही है जो सबसे पहले अपनी लिविंग एग्जिस्टेंस को शो करती है। क्लियर, बढ़िया है, न्यू फ्रेमिंग क्वेश्चन है, थर्ड इसका राइट आंसर बनता है। नेक्स्ट, ये जूलॉजी है, जूलॉजी, जूलॉजी के क्वेश्चन है इसमें। नेक्स्ट, एक कोशिका जिसमें निश्चित ध्रुवता पाई जाती है। देखो गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी में याद रखना एक पोलर सेल ऑर्गेनेल है, ये न्यूक्लियस है। गोल्जी बॉडी की हमेशा जो लोकेशन होती है वो इस डायरेक्शन में होती है। क्यों? इसका जो सिस रीजन होता है, कौन सा सिस, सिस वो होता है टुवर्ड्स द पेरिफेरी, और जो सॉरी ये ट्रांस, ट्रांस रीजन है ये ट्रांस, और ये जो सिस रीजन होता है वो न्यूक्लियस की ओर होता है, इसकी पोलरिटी फिक्स होती है, है ना। एनसीईआरटी में लिखा है कि Golgi body concentrically arranged around the nucleus, है ना, नियर, नियर, साइटोप्लाज्म। तो कहने का मतलब है सिस रीजन ये है, फॉर्मिंग रीजन और मैचुरेशन रीजन ये है। गोल्जी बॉडी एक ध्रुवता दर्शाती है, पोलर सेल ऑर्गेनेल है। थर्ड करेक्ट है। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, दिए गए विकल्पों में से सही को चुनना है। In prokaryotic cell the nuclear membrane chloroplast, लो भाई, mitochondria, microtubule, different kind of pili absent. तो अपन को करेक्ट चुनना है, ठीक है। एब्सेंट होते हैं लेकिन पिलाई तो पाई जाती है। Eukaryotic cell the nuclear membrane, chloroplast, mitochondria, microtubule, pili are presence, है ना, ये भी कहीं गलत हो रहा है। Prokaryotic cells of the ribosome is the 70 type, mitochondria of the eukaryotic cell, animal have, uh, ribosome of 80S, ये भी गलत हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज है। तो निम्नलिखित कथनों को पढ़िए, निम्नलिखित में सही का चुनाव करना है, ठीक है। तो क्या हुआ, प्रोकैरियोटिक सेल, प्रोकैरियोटिक सेल में आपके लिए बी सही होता हुआ नजर आ रहा है, ए सी गलत है, है ना। तो A C are correct, B is wrong. No no no, A is correct, B and C, A are wrong, ठीक है। A B are correct, C is wrong, है ना। ए सी आर करेक्ट, है ना। A B C are wrong, है ना। तो रॉन्ग तो सभी हो रहे हैं, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग। फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, आ, जिस प्रकार से एक व्यक्ति गर्मी के मौसम में गर्मी से बचने के लिए दिल्ली से शिमला चले जाते हैं, एनसीईआरटी में लिखा है, उसी प्रकार साइबेरियन सारस कहाँ आते हैं? से केवलादेव, भरतपुर के केवलादेव जो नेशनल पार्क है वहाँ पर ये चल के चले आते हैं। सेम एग्जाम्पल आपसे पूछा गया है, क्लियर? बढ़िया क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है। ये अभी रिसेंटली NEET में क्वेश्चन बना है, given below a simplified model of the phosphorus cycle. इसमें अपन चेक कर लें तो देखो ये तो होंगे प्रोड्यूसर, कौन होंगे? प्रोड्यूसर। अगर आपको एक दो चीजें ही अच्छे से पता है तब भी बात बन जाएगी। सॉइल सॉल्यूशन ये रॉक हो जाएंगे, रॉक है ना। तो सी में प्रोड्यूसर कहाँ जा रहे हैं? सी में प्रोड्यूसर, सी में प्रोड्यूसर कहाँ है? ए में litter fall, rock, mineral, producer, producer देखो यहाँ जा रहा है, ठीक है। अब आपका बी जो है रॉक हो गए, देखो क्लियर दिख रहा है, तो बाकी सब कुछ इसी के अकॉर्डिंग होगा। थर्ड इसका राइट आंसर बनता है। इसमें अकशेरुकी की वैश्विक जैव विविधता यानी कि इनवर्टिब्रेट्स को देखना है, डाइवर्सिटी का है। Given below the represent the extent global diversity, invertebrate में देखना है what is true, है ना। तो इसमें सबसे ज़्यादा तो इंसेक्ट होते हैं, है ना, फिर mollusc, crustacean, other group animals, ये करेक्ट आंसर बनता है, ठीक है। मोलस्क वहाँ नहीं आएंगे। अब आएगा फोर्थ करेक्ट आंसर। ये अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से पूछे जाते हैं। एक रसायन औद्योगिक संस्थान के निकाय में लगा हुआ स्क्रबर क्या हटाता है? तो सल्फर डाइऑक्साइड ये हटाता है। Particle matter of the size micrometer, इससे लेस तो नहीं हटा पाता, सल्फर डाइऑक्साइड को ये हटा देगा। नेक्स्ट, ये बढ़िया है, यदि 20 जूल ऊर्जा है तो 10% रूल याद रखना। प्लांट के पास में 20 जूल एनर्जी है तो इसके पास 10% का मतलब 2 जूल हो जाएगी, इसके पास पॉइंट टू हो जाएगी, इसके पास आपकी पॉइंट जीरो टू हो जाएगी, तो जीरो टू जो होगा वही करेक्ट आंसर बन जाएगा, है ना। फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। Which of the following is not uh, not one of prime health risk associated with the greater UV? Not, not risk पूछा है, not one, तो increase liver, liver से कोई लेना देना नहीं है। ये हो सकता है आईज डैमेज हो सकती है, इम्यून सिस्टम अफेक्ट हो सकता है, स्किन कैंसर हो सकता है, है ना, स्किन कैंसर हो सकता है, है ना, ये, ये दोनों हो सकते हैं, लेकिन ये कभी नहीं होगा, इसीलिए इसमें क्या है नॉट, तो करेक्ट आंसर आपके लिए फोर्थ बन जाता है, है ना। पारिस्थितिक निके किसे कहते हैं? निके अपन जब पॉपुलेशन इंटरेक्शन पढ़ते हैं तो सेकंड पेज पर ही लिखा है निके। निके का मतलब होता है एक particular species which is highly adapted uh, for a particular climatic condition, their functioning affect, uh, uh, ecosystem और, uh, a particular climatic conditions, है ना। तो फंक्शन शब्द याद रखना, ये बढ़िया क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया है, तो हमारे लिए थर्ड करेक्ट आंसर बन जाता है। नेक्स्ट है, अ, ये है according to central board size of particle responsible for causing great harm, great harm ये, ये आपके 2.4 से कम, ये इतने छोटे पार्टिकल होते हैं कि लंग्स की इंटरनल सरफेस में जाके पहुँच जाते हैं और फिर वो ब्रीदिंग को इनहिबिट कर सकते हैं, है ना, एनसीईआरटी में लिखा है। निम्न में से कौन सा घटक एक मृदा को पुंजन तथा जल धारण क्षमता निर्भर, निर्भर करती है? तो सॉइल कंपोजिशन भी है, ग्रेन साइज भी है, एग्रीगेशन भी है, ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर बनता है, ये एनसीईआरटी में लिखा है। एक सॉइल के स्ट्रक्चर को ये तीनों ही कंपोनेंट मिलकर प्रिपेयर करते हैं। इसके बाद में है which one of the widely used for the removal particle matter presence in the exhaust from the thermal power, है ना। तो स्क्रबर, स्क्रबर इसका करेक्ट आंसर बनता है। हम्म, स्क्रबर पॉसिबिलिटी है इसकी कि स्क्रबर इसका हो, है ना। थर्ड नो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, ये ज़्यादा परफेक्ट माना गया है, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। रॉकी फोर्ट चीज का निर्माण किस किस से संबंधित है? तो पेनिसिलिन रॉकी फोर्टी कहा जाता है कि जो, अ, चीज होती है, यहाँ दो चीज का जिक्र है, एक रॉकी फोर्ट चीज का है जहाँ पर फंगस के इन्फेक्शन से यहाँ पर फ्लेवर, टेक्सचर, अरोमा जनरेट होता है, तो, अ, पेनिसिलिन है वो याद रखना। इसके बाद में एक, अ, स्विस चीज है जहाँ पर प्रोपियोनिबैक्टीरियम सार्मनी लार्ज होल के लिए रिस्पॉन्सिबल माने गए हैं, तो फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। नेक्स्ट, आ, ये है नीचे दिए कथनों में कौन सा गलत चुनना है, रॉन्ग स्टेटमेंट चुनना है, है ना। Beetles, red and black marking ladybird, dragon fly bio control agent है, सही है। Baculovirus include in a genus nucleopolyhedrovirus, सही है, एनसीईआरटी में दिया है। Baculovirus are pathogen that attack on insect and other, ये भी ठीक है। Baculovirus not included bio controller, bio controller है, फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है क्योंकि रॉन्ग पूछा है। फिर है how many statement are right about to food formation by use of microbes. Roquefort cheese prepare, uh, by the fermentation of bacteria, है ना। इडली डोसा इसमें अपना जो आंसर जाएगा इसमें देखते हैं क्या है। Dosa idli fermented by fungi, fungi नहीं बैक्टीरिया का है। बैम्बू सूट में एक फर्मेंटेशन, ये सही है। एलएबी चेकिंग डिसीज, ये भी सही है, लेकिन ये गलत है, फर्मेंटेशन नहीं है, है ना। तो आपके लिए दो गलत हो रहे हैं, दो सही हो रहे हैं, तो सेकंड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। ऑल स्टेटमेंट आर रॉन्ग, तो ये भी नहीं है, दो तो सही है ना, तो सेकंड ज़्यादा सही है। कैंसर के खिलाफ कैसे ऑल स्टेटमेंट राइट पूछे ना, तो रॉन्ग पूछते तो ये भी आ, आ जाता है, तो सेकंड ज़्यादा सही है।
चलिए जी नेक्स्ट की बात करते हैं। The use of interferons against cancer was found to be effective as, cancer के खिलाफ इंटरफेरोन्स का उपयोग प्रभावी साबित हुआ था क्योंकि, क्योंकि बेटा इंटरफेरोन्स तब हम बात करते हैं, दी जाती हैं जब कैंसर सेल जो है वो कैंसर सेल अपने इम्यून सिस्टम से बच निकल निकल जाती हैं। इंटरफेरोन्स हम इसलिए देते हैं ताकि वो as a biological response modifier की तरह काम करें और अपने इम्यून सिस्टम को वो एक्टिवेट करें। कैंसर कोशिकाएं तेजी से विभाजन करती हैं, बिल्कुल करती हैं, लेकिन इंटरफेरोन्स का देने का कोई रीजन नहीं है। ये खो देती हैं, ठीक है। कैंसर की कोशिकाओं में टीलोमेरेस क्रिया में वृद्धि दिखाई देती है, ठीक है, होती है, लेकिन हमसे इंटरफेरोन्स के बारे में पूछा गया है क्योंकि कैंसर कोशिकाएं प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा पहचानने तथा नष्ट होने से बचती हैं और प्रतिरक्षा तंत्र को सक्रिय करने के लिए हम उसे इंटरफेरॉन देते हैं कैंसर पेशेंट को as a biological response modifier. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा चला जाएगा? ऑप्शन नंबर बेटा फोर्थ चला जाएगा। नेक्स्ट देखिए जरा, Which of the following compound is chemically diacetyl morphine which is white, odorless, bitter and crystalline? ऐसा तो हेरोइन में होता है। किसमें होता है? हेरोइन में, क्योंकि हेरोइन जो होता है वो डाई एसिटाइलेशन से बनता है, ठीक है, या फिर एसिटाइलेशन जब हम करते हैं मॉर्फिन का तो उससे हम जानते हैं कि क्या बनता है, हेरोइन बनता है। Mark the incorrect statement with respect infection Entamoeba histolytica, ठीक है, it is protozoan parasite of human, ठीक सही बात है। It infection is characterized by constipation and abdominal pain, बिल्कुल सही बात है। प्रोटोजोआ परजीवी है, इससे कब्ज और उदरीय पीड़ा होती है, बिल्कुल सही बात है, दोनों स्टेटमेंट सही है। It is a parasite in small intestine of human, तो गलत हो गया बेटा, क्योंकि ये छोटी आंत का नहीं बड़ी आंत का होता है। House flies act as a mechanical carrier and serve to transmit the parasite from faeces of infected person to food and food products, बिल्कुल ये भी सही है। तो हमसे गलत पूछा गया तो गलत के रिगार्डिंग थर्ड ऑप्शन चला जाता है। नेक्स्ट देखें, which is not true of inbreeding, it cause inbreeding depression after a few generation. अगर बेटा कॉन्टिन्यूअसली इनब्रीडिंग की प्रोसेस होगी जनरेशन टू जनरेशन तो इससे इनब्रीडिंग डिप्रेशन आता है, उससे बाहर निकले के आउटक्रॉसिंग होती है, अपन जानते हैं। तो फर्स्ट ठीक है, सही बात है। It is always increase productivity गलत होता है, क्योंकि इनब्रीडिंग डिप्रेशन आते हैं तो प्रोडक्टिविटी डिक्रीज हो जाता है। It is use to produce a pure line, बिल्कुल सही बात है। It leads to homozygosity, बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड चला जाता जो कि गलत है। नेक्स्ट देखें, इन 1953 एक अमेरिकन साइंटिस्ट था जिसने जो है वो केमिकल इवोल्यूशन की थ्योरी जो थी उसे सपोर्ट करने के लिए एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया था, जिसमें उसने क्या किया, he created electric discharge in a close flask containing and water vapour at 800 degree centigrade. Identify X, Z and choose the correct statement. So in 1953 Stanley Miller ने एक क्लोज फ्लास्क के अंदर इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज किया, जहां पर उसने मीथेन, अमोनिया, हाइड्रोजन और वाटर वेपर लिया। Methane, ammonia, hydrogen, methane, ammonia, ये गलत हो गया, ये साइंटिस्ट की वजह से गलत हो गया, तो गलत हो गया तो भैया गलत हो गया, तो फर्स्ट गलत है, थर्ड गलत है, फोर्थ गलत है, सेकंड चला जाता है। ठीक है, आपके लिए तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट देखें, A taxon of vascular land plants which is the most recent ancestor of modern ferns and seed plants and become extinct during the Devonian period. Okay. <clears throat> तो बेटा डिवोनियन पीरियड के अंदर ही एक्सटिंक्ट हो गया था, खत्म हो गया था। सीड प्लांट और फर्न्स का मॉडर्न एंसेस्टर है, तो बेटा ये आ जाता है हमारा जोस्टेरोफाइलम नहीं है, राइनिया टाइप प्लांट्स नहीं है, सिलोफाइटोन ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन, हम जब एनसीईआरटी के अंदर प्लांट्स वाले या फिर आप एक जूलॉजिकल पीरियड वाले सेक्शन की बात करते हैं तो उस जूलॉजिकल पीरियड वाले सेक्शन में आप जरा ध्यान से देखेंगे तो chlorophyte, tracheophyte, Rhynia type plant और सिलोफाइटोन ये आपको देखने को मिलेगा। क्या क्या देखने को मिलेगा? क्लोरोफाइट, क्लोरोफाइट के अलावा ट्रेकियोफाइट लिख देता हूं मैं, क्लोरोफाइट एंसेस्टर, ट्रेकियोफाइट एंसेस्टर, इसके बाद आ जाता है राइनिया टाइप प्लांट्स और उसके बाद आ जाते हैं कौन से आपके सिलोफाइटोन। तो सिलोफाइटोन जो है वो मॉडर्न जो फर्न्स और सीड प्लांट्स हैं उनके रिसेंट एंसेस्टर्स हैं। ओके, उसको जरा चेक करना, अच्छा क्वेश्चन है यहां से वो। नेक्स्ट आता है बेटा, how many factors given below in the box can affect the Hardy Weinberg equilibrium. तो हार्डी विनबर्ग क्या कहता है कि भैया अगर कोई पॉपुलेशन उनके बताए हुए रूल्स को फॉलो करती है तो उसमें जो जेनेटिक इक्विलिब्रियम है वो बना रहेगा, वो चेंज नहीं होगा और जनरेशन टू जनरेशन उसमें एलेलिक फ्रीक्वेंसी सेम रहेगा। वो कहते हैं कि कभी भी जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं होना चाहिए, अगर जेनेटिक ड्रिफ्ट हो गया तो हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम अफेक्ट होगा। वो कहते हैं नेचुरल सिलेक्शन नहीं होना चाहिए, नेचुरल सिलेक्शन हुआ तो हार्डी विनबर्ग अफेक्ट होगा। वो कहते हैं म्यूटेशन नहीं होना चाहिए, अगर म्यूटेशन नहीं होगा तो भी हार्डी विनबर्ग जो है वो हार्डी विनबर्ग जो इक्विलिब्रियम है बेटा वो हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम अफेक्टेड होगा। वो कहते हैं कि बेटा रैंडम मेटिंग होनी चाहिए, सेलेक्टिव मेटिंग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। तो ये वाला अफेक्ट नहीं करेगा। कितने अफेक्ट करेंगे? तीन। कौन कौन से? जेनेटिक ड्रिफ्ट, नेचुरल सिलेक्शन और mutation. About 15 million years ago primates called Dryopithecus and Ramapithecus were existing which were like apes. तो Dryopithecus and Ramapithecus, option number 3। ये तो बिल्कुल अपनी लाइन है एनसीईआरटी की, आपकी टिप्स के ऊपर होनी चाहिए। Most of the sexually transmitted disease are completely curable if detected early and treated properly. Which one is related to the above sex? तो हेपेटाइटिस बी जो है वो नॉन क्योरेबल है, जेनिटल हर्पीज नॉन क्योरेबल है, एचआईवी इन्फेक्शन नॉन क्योरेबल है, गोनोरिया जो होता है वो क्योरेबल है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ के लिए बात बिल्कुल सही है और ऊपर वाली तीनों के लिए बात गलत है। Match the following columns. Pills क्या करती हैं बेटा? तो पिल्स जो है वो ओवुलेशन को प्रिवेंट करती हैं। कॉन्डोम्स क्या करते हैं बेटा? कॉन्डोम्स प्रिवेंट करते हैं स्पर्म को कहां तक पहुंचने में? सर्विस तक पहुंचने में। कॉपर टी क्या करती है बेटा? कॉपर टी की अगर हम बात करते हैं, सॉरी कॉपर टी से पहले वेसेक्टमी है, तो वेसेक्टमी जो है उसके होने से क्या होगा? जो सीमन है उस सीमन के अंदर स्पर्म नहीं होंगे, और कॉपर टी जो है वो एक आईयूडी है। तो second third fourth first, second third fourth first, option number second यहां पर मैचिंग कर जाता है। नेक्स्ट देखें जरा, okay, which hormone will pass out in urine after the menopause? अगर मेनोपोज की बात करते हैं हम तो मेनोपोज होने पर क्या होगा बेटा? मेनोपोज होने पर एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल डिक्रीज होगा, क्योंकि एस्ट्रोजन का सोर्स बचा ही नहीं, फोलिकल्स बनते नहीं तो एस्ट्रोजन का सोर्स है नहीं। एस्ट्रोजन का लेवल डिक्रीज होने से एफएसएच एंड एलएच का रेगुलेशन नहीं हो पाएगा, और एफएसएच जो है और एलएच जो है ये दोनों गोनेडोट्रोपिन्स है। क्या है ये दोनों? गोनेडोट्रोपिन्स। और आप जानते हैं कि ये कहां से प्रोड्यूस होते हैं? एंटीरियर पिट्यूटरी से। सो एफएसएच जो है उसको मेनली रेगुलेट करता था, उसके लेवल को रेगुलेट करता था एस्ट्रोजन हार्मोन। एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल डिक्रीज हुआ, एफएसएच का लेवल इंक्रीज हो जाता है। इससे यूरिन के साथ एफएसएच जो होता है वो बहुत ही ज्यादा अमाउंट में पास आउट होना स्टार्ट होता है। सो मेनोपोज होने के बाद एस्ट्रोजन हार्मोन जो है उसका लेवल डिक्रीज होने की वजह से एफएसएच हार्मोन का पास आउट बहुत ज्यादा होता है यूरिन के थ्रू। सो मेरे हिसाब से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा कि मेनोपोज में एस्ट्रोजन लेवल डिक्रीज हो जाता है, इससे एफएसएच और एलएच लेवल रेगुलेट नहीं हो पाता। मेनली एस्ट्रोजन एफएसएच को रेगुलेट करता है, साथ में एलएच को भी रेगुलेट करता है, बट लार्ज अमाउंट में एफएसएच प्रोड्यूस होता है और वो फिर यूरिन के साथ पास आउट होना स्टार्ट हो जाता है। So option number first is correct. Okay, name the hormone that has no role in menstruation. बिल्कुल एलएच जो है बेटा वो एलएच सर्ज की वजह से अपन जानते हैं कि ओवुलेशन होता है। एफएसएच फॉलिकुलर डेवलपमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल है। ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन बेटा ओवरी जो होती है उस ओवरी के डेवलपमेंट डेवलपमेंट और जो प्यूबर्टी डेवलपमेंट है उस प्यूबर्टी डेवलपमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल है। प्यूबर्टी डेवलपमेंट के लिए क्या है, रेस्पॉन्सिबल है। बट टीएसएच जो होता है वो डायरेक्ट काम नहीं करता है या उसका डायरेक्ट रोल नहीं होता है किसके अंदर, मेंस्ट्रुअल साइकिल में, क्योंकि टीएसएच थायराइड ग्लैंड पर काम करता है और thyroid gland thyroxine hormone produce करता है। हाँ, थायरोक्सिन हार्मोन इन्वॉल्व होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है उसके रेगुलेशन में, बट यहां पर टीएसएच दे रखा है, सो ऑप्शन चला जाएगा इसमें कि किसका रोल नहीं होता है, तो टीएसएच का रोल नहीं होता। बेटा जीएच के बारे में ध्यान रखिएगा, ओवरी के डेवलपमेंट में, प्यूबर्टी डेवलपमेंट में जो है इसका काफी ज्यादा रोल होता है, क्योंकि ऑर्गन्स के डेवलपमेंट में रोल होता है ग्रोथ हार्मोन का, डायरेक्ट फंक्शन करते हैं ऑर्गन्स के ऊपर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, Select the option which correctly match the endocrine gland with its hormone and function. Sertoli cell inhibin produce करती है, बिल्कुल सही है, लेकिन इनहिबिन हार्मोन एफएसएच हार्मोन के लेवल को रेगुलेट करता है। यहाँ पर एंड्रोजन का बारे में बात हुआ, गलत है। लीडिक सेल एलएच पर काम करता है, conversion of granulosa cells to progesterone, गलत हो गया भैया। Anterior lobe of pituitary LH पर, तो बिल्कुल anterior lobe of pituitary LH produce करता है। मेल के अंदर एलएच जाकर स्टिमुलेट करता है किसको, लीडिक सेल्स को, और लीडिक सेल्स को क्या करने के लिए, एंड्रोजन हार्मोन का सिंथेसिस करने के लिए। ठीक लग रहा है यहां तक। पिट्यूटरी ग्लैंड से जीएनआरएच रिलीज होता है और ये प्रमोट करता है, नहीं ये गलत हो गया, तो आंसर नंबर कौन सा चला गया बेटा, थर्ड। नेक्स्ट देखिए जरा, prolactin is meant for the synthesis of milk and squeezing of mammary gland for their release. Prolactin जो है वो सिंथेसिस करवाता है मिल्क का, बट जो स्क्वीजिंग है मेमोरी ग्लैंड्स का वो करवाता है ऑक्सीटोसिन। सो गलत हुआ। During gametogenesis chromosome number get reduce in first polar body, बिल्कुल गैमेटोजेनेसिस में आप जानते हैं कि जो प्राइमरी उस, अ, स्पर्मेटोसाइट है, उस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट की अगर हम बात करते हैं तो डिप्लॉइड होता है। अब इसमें फर्स्ट डिवीजन जब होगा, sorry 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 polar body के बारे में बात हुई है ना, तो पोलर बॉडी में सॉरी स्पर्मेटोसाइट नहीं होगा, आ, गलत बोल दिया मैंने। तो जो प्राइमरी oocyte है बेटा, उस प्राइमरी oocyte में जब डिवीजन होगा तो दो अनइक्वल साइज के सेल बनेंगे। एक बनेगा बेटा फर्स्ट पोलर बॉडी, क्या बनेगा, फर्स्ट पोलर बॉडी, और एक बनेगा सेकेंडरी oocyte। तो आप जानते हैं कि इससे क्या होगा, क्रोमोसोम्स का नंबर रिड्यूस होगा, हाफ हाफ हो जाएगा। तो स्टेटमेंट फर्स्ट इनकरेक्ट है स्क्वीजिंग ऑफ मेमोरी ग्लैंड्स की वजह से, और सेकंड जो है वो बिल्कुल सही है, statement first is incorrect and second is correct. Option number first यहां पर चला जाता है।
ये फिर से अपने बायोलॉजी के हैं। एडेनिन, एडेनिन किसे कहोगे? एडेनिन में एक्चुअली यहाँ पर आपका जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो एमीन होता है। तो ये हमें, अच्छा ये, ये यहाँ पर ये गलत हो जाएगा इस पॉइंट पर। एडेनिन ये सही है, फोर्थ करेक्ट आंसर सही है।
नेक्स्ट, डीएनए एंड डीएनए में ये क्या, ये तो एंजाइम है, यानी कि ये प्रोटीन है और ये मल्टीपल डीएनए को शो कर रहा है, है ना, आ, प्रोटीन है। तो फर्स्ट आंसर हमारा लिए करेक्ट आंसर बन जाता है। हम्म, नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा आनुवंशिक पदार्थ का गुण नहीं है? Which of the following is not a character of inheritance material genetic? It, it should be able to generate its replica, it should be able, ये तो है। It should be stable chemically structurally, ये भी है। It should provide the scope for the fast change, fast mutation नहीं, फास्ट म्यूटेशन आरएनए करता है, इसलिए वो बेहतरीन uh, हमारे लिए जेनेटिक मटेरियल नहीं है। डीएनए में स्लो म्यूटेशन होते हैं। एबल टू एक्सप्रेस, एक्सप्रेस तो करेगा, मेंडेलियन जो करेक्टर होते हैं उसके अकॉर्डिंग इसे एक्सप्रेस करना भी चाहिए, है ना, तो इसलिए थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। गलत कथन का चुनाव कीजिए, सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। DNA polymerase can not initiate the process of replication, सही है। Replication does not initiate randomly at any place in DNA, ठीक है। Repli-, replication occurs within the replication fork. Prokaryotic replication take place in S phase, बेटा जी एस फेज नहीं, क्योंकि प्रोकैरियोट में सेल साइकिल होती ही नहीं है, इसलिए उसमें कहा जाता है कि बैक्टीरिया का जो रेप्लिकेशन है वो आपके 18 मिनट में हो जाता है और बैक्टीरियल सेल डिवाइड हो जाती है विद इन 20 मिनट। तो कारण क्या है? कारण ये है कि वो सेल साइकिल को फॉलो नहीं करता, इसलिए वो डिफरेंट जो फॉर्मेलिटीज है उसके बिना ही सेल डिवीजन को कंडक्ट करता है। तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Next, which is incorrect option? Polycistronic gene are found in prokaryote. Polycistronic yes पाई जाती है। Monocistronic found in eukaryote yes पाई जाती है। Intron found in both, both नहीं, इंट्रॉन्स यूकैरियोट में होते हैं। तो आपका थर्ड करेक्ट आंसर बनता है, ठीक है, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा गया है। अ, निम्न में से कौन सा द्वितीय उपापचय है? बढ़िया, द्वितीय उपापचय पर हर साल क्वेश्चन आ रहे हैं, याद रखें। पिछली साल एब्रिन, वो एब, पिछले से पिछले साल एब्रिन रिसिन पूछा गया था, है ना। और गंगानगर में जो हुआ था दोबारा से पेपर, उसमें मॉर्फिन पूछा गया था। मैं पिछले चार साल से देख रहा हूँ सेकेंडरी मेटाबोलाइट हर साल आपको क्वेश्चन दे रहा है, ठीक है। तो ये alkaloid, flavonoid, antibiotics, all of these, fourth correct answer बन जाएगा। नेक्स्ट,
नेक्स्ट देखें, ओके, जेनेटिक्स का क्वेश्चन है। Linkage prevent segregation of genes present on the same chromosome. अगर लिंकेज जो है वो है ठीक ठाक अच्छा खासा, तो फिर बेटा आप जानते हैं रिकॉम्बिनेंट्स बनने की पॉसिबिलिटी कम हो जाती है, बिल्कुल सही बात है। X body was first observe by Henking in insects, बिल्कुल, जिसको फिर आगे चलकर एक्स क्रोमोसोम नाम दिया गया था। Failure of segregation of chromatids, okay chromatids during cell division lead to polyploidy, नहीं जी, ये पॉलीप्लोइडी नहीं होता है बेटा, ये तो अगर साइटोकाइनेसिस जो होता है उसका फेलियर होता है तब जाकर पॉलीप्लोइडी होता है, बट यहां पर तो क्रोमेटिड्स के बारे में दे रखा है, सो ये गलत हो गया। Female heterogamety is found in birds, okay बिल्कुल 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 सही बात है, जेड जेड और जेड डब्ल्यू वाला देखने को मिलता है हमको, सो सारे ही करेक्ट है, किसको छोड़कर, सी को छोड़कर। थर्ड ऑप्शन चला जाता है बेटा। Next is select the odd one out with respect chromosomal theory of inheritance. It was proposed by Sutton and Boveri. बिल्कुल। Behaviour of chromosome is parallel to behaviour of gene. तो हमें एनसीईआरटी के अंदर एक तरफ क्रोमोसोम और दूसरी तरफ जीन का पैरेलल जो बिहेवियर है वो रिप्रेजेंट किया गया है कि वो पेयर्स में होते हैं, सेग्रीगेशन वाला सारा कॉन्सेप्ट बताकर। Chromosome and genes are occurs in pairs, okay, in diploid बिल्कुल, and haploid cell respectively. Haploid cell आ गया तो गलत हुआ। The paired condition of both chromosome as well as Mendelian factors restored during the fertilization. बिल्कुल सही बात है कि पेयर्ड कंडीशन जो होती है क्रोमोसोम्स की और जो मेंडेलियन फैक्टर्स हैं जिसको जीन कहते हैं वो रिस्टोर हो जाता है फर्टिलाइजेशन में। तो गलत पूछा गया है ना, तो गलत पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर थ्री हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा। तो ये था बेटा आपका सॉल्यूशन जिसमें I hope आपने अच्छा स्कोर किया होगा और नेक्स्ट जो पेपर है उसके लिए आप अच्छी मेहनत कीजिएगा। Best of luck, thanks for watching.
Zoology है ये फिर से अपना उसमें आ गया, किसमें, biotech. If we introduce alien piece of DNA Hind third restriction site the cloning vector PBR 322 resulted recommend will to. देखो पीबीआर 322 में आपकी एएमपीआर होता है ना, तो वहाँ तो टीटीआर यहाँ होता है। टीटीआर पर क्या होता है आपका, एक तो होता है बाम एच वन, क्या होता है बाम एच वन, और यहाँ क्या होता है साल वन, है ना। ये तो ए एम पी आर ये एक्चुअली यहाँ पर होता है, तो बाम आपका हिंद जो थर्ड होता है वो इस एरिया में आपको देखने को मिलेगा। तो आप जब यहाँ रख दोगे तो एम्पीसिलिन भी काम करेगा, ए एम पी आर भी काम करेगा, टी टी आर भी काम करेगा। तो resistance to ampicillin, resistance to tetracycline, Sensitive, sensitive to ampicillin, sensitive to tetracycline, correct option करना है, तो रेजिस्टेंस होंगे दोनों के लिए, ए एंड बी। ये फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट ये है, आ, पीसीआर टेक्नोलॉजी। पिछले साल पीसीआर में से तीन क्वेश्चन आए थे, है ना, तो याद रखना ये अच्छा सेगमेंट है। ये ए बी सी डी पूछी गई, तो जे तो डीनेचर हो गया, ये एनिलिंग हो गया, एक्सटेंशन हो गया, है। ए क्या है, तो, अ, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, पूछा गया है, अ, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन टुगेदर, है ना। तो बी, बी डी नेचर है, बी डी नेचर नहीं था, बी एक्चुअली एनिलिंग था। क्या था? एनिलिंग। इसके लिए 56 के आसपास डिग्री चाहिए, पहला तो अपना गलत हो गया, है ना। अब है ए डी नेचर, डी नेचर के लिए 94 के आसपास चाहिए, ये भी गलत हो गया। C extension the presence of heat labelled DNA polymerase, है ना। ए एनिलिंग, ए एनिलिंग नहीं है, तो अपना थर्ड करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट ये है, अच्छा है, here the recognition site of restriction enzyme, ठीक है। यहाँ पर अपना ये, ये इस तरीके से स्टिकी एंड बनाएगा, ये ब्लंट एंड है, है ना, और आपका ये स्टिकी एंड बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, ये ब्लंट एंड है। तो आपको पूछा है which of the following create the complement sticky end, sticky end कौन बना रहा है? एक तो ये बना रहा है और आपका एक ये बना रहा है, ए बी बना रहे हैं, तो ए बी कहाँ है आपके, ये थर्ड में, तो थर्ड करेक्ट आंसर बन जाता है। नेक्स्ट, तंबाकू RNA interference has been used in the development of tobacco plant resistance to nematode Meloidogyne incognita के लिए रेजिस्टेंस बनाया गया है। फर्स्ट करेक्ट आंसर है। मानव इंसुलिन दो पॉलीपेप्टाइड आपस में जुड़े होते हैं डाइसल्फाइड बंध, किससे जुड़े होते हैं? फॉस्फोडाइएस्टर, नो, डाइसल्फाइड, ये सही है, थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट 95 एनसीईआरटी में लिखा है माइस को बनाया गया है ट्रांसजेनिक एनिमल में। संकर किस्म की खेती संबंधित समस्या कौन सी है? Presence of high productivity, presence of low productivity, hybrid seed have to be produce every year, इसलिए कॉस्टली हो जाते हैं। The cost of hybrid seed for the very less, less नहीं हाई हो जाती है। तो चूंकि प्रॉब्लम है ये हाई हर साल बनाने पड़ते हैं, कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा।
कौन से परजीवी पौधे प्रत्येक फल में लघु बीज पैदा करते हैं? पैरासाइट अच्छा है, ये नया न्यू फ्रेमिंग क्वेश्चन है। औरोबेंकी है स्ट्रिएगा, ये बढ़िया, ये वहाँ लिखा है एम्ब्रियोलॉजी में। एम्ब्रियोलॉजी में जहाँ सीड लिखे गए हैं उसके लास्ट में इसकी डिस्कशन की गई है। फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। ये है which one is not an advantage of seed to produce angiosperm, कौन सा एडवांटेज नहीं है? Seeds have the better adaptation strategy for the dispersal new habitat है। Hard seed coat provide protection to the young embryo, ठीक है। Being product asexual reproduce reproduction, अलैंगिक प्रजनन के उत्पाद होने के नाते लैंगिक प्रजनन के उत्पाद होते हैं। Seeds help the plant species colonize other area, सही है। थर्ड इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि सीड आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट है, एसेक्सुअल का नहीं। इसमें है embryo development in both monocot dicot, कुछ हद तक सही है, ग्लोबुलर तक सही होता है, कम कंप्लीटली सिमिलर नहीं, कंप्लीटली डिसिमिलर नहीं, similar in few earlier. Globular याद रखना, क्या ग्लोबुलर रीजन तक जब बनता है तब तक वो सेम रहता है। थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट, कौन सी संरचना दो सतह सतत पीढ़ियों के मध्य, कौन सी, बढ़िया है क्वेश्चन। हम्म, तो which structure consider as the vital link between two successive generation, है ना। तो गैमीट भी आ जाते हैं इसमें, जाइगोट भी आ जाते हैं, ठीक है। तो इसमें zygote more correct answer consider किया गया है। ये है क्रोमोसोम के नंबर जो फर्स्ट लेसन एम्ब्रियोलॉजी में है, आप इन्हें देख लें अच्छे से। हम्म, तो इसमें जैसे धान है, धान में और गेहूं में क्रोमोसोम अपोजिट होते हैं। गेहूं में 42 होते हैं, धान में 24 होते हैं। तो आप ए में देख लें, ए में क्रोमोसोम का नंबर आप देखें यहाँ पर, ए में राइस में 12, पटेटो में, पटेटो में 24, हम्म, और कैट में 38 होते हैं, ठीक है। हाउस फ्लाई, हाउस फ्लाई में 12। थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। गैमीट के रेस्पेक्ट में पूछा है ना ऐसे, ठीक है। नेक्स्ट, तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन पेपर एनसीईआरटी बेस आपने एंजॉय किया होगा। पॉसिबल क्वेश्चन है, आपके अगर गलत भी हुए हैं तो आप इसको एक बार और एनालिसिस और डिस्कस करें, ओके।